हेलो बच्चों बच्चों अभी हम कर रहे हैं नाइन्थ का फाइनल का एक पेपर। ओके, आप देख सकते हो कि नाइन्थ के फाइनल एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम्म, आसान ही होते हैं अगर आपने अ, अपने टॉपिक्स को अच्छे से समझा है, आपके कॉन्सेप्ट्स एकदम क्लियर हैं तो। ओके, अगर कंफ्यूजन होगा तो फिर मुश्किल होगी। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। देखो क्या कहता है फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि the value the value of one upon square root nine minus square root eight is equal to. ठीक है, तो आपको पता ही है कि इस क्वेश्चन के लिए हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले क्या करना होगा, हमें इसको थोड़ा सा करके देखना पड़ेगा। चलो करके देखते हैं। क्वेश्चन है हमारा वन अपॉन में square root nine minus square root eight. Rationalise करना है तो उसे हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा square root nine plus square root eight से, और डिवाइड भी करना पड़ेगा square root nine plus square root eight से। आंसर क्या होगा? आंसर न्यूमरेटर तो सेम ही हो जाएगा, square root nine plus square root eight. और डिनोमिनेटर, एक आइडेंटिटी आपने सीखी होगी कि a माइनस बी और a प्लस बी होता है a square minus b square. तो देखो यहाँ पे वही सिचुएशन है, अगर हम इसको a माने इसको b माने तो ये वाला हो जाएगा a माइनस बी और ये वाला हो जाएगा a प्लस बी, है ना। तो अकॉर्डिंग टू आइडेंटिटी a यानी कि स्क्वायर रूट नाइन उस पर स्क्वायर आ जाएगा, माइनस बी यानी कि स्क्वायर रूट एट उस पर भी स्क्वायर आ जाएगा।
तो ये कितना हो गया, square root nine plus square root eight divided by, square root nine का स्क्वायर नाइन, स्क्वायर रूट एट का स्क्वायर एट, और फिर ये तो डिनोमिनेटर हो जाएगा वन। तो आंसर कितना आ गया, आंसर आ गया square root nine plus square root eight, ये आंसर आ गया। देखो कोई चॉइस में है, ओके, तो ये तो आंसर चॉइस में नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इसे फर्दर सॉल्व करने की जरूरत है। तो स्क्वायर रूट नाइन होगा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन होते हैं, और स्क्वायर रूट एट होगा टू स्क्वायर रूट टू, ठीक है, क्योंकि टू टू जा फोर, टू जा एट ऐसे होता है ना, तो सिर्फ एक टू का पेयर बनेगा जो रूट से बाहर आएगा, एक टू रूट के अंदर ही रहेगा, तो ये हो जाएगा टू रूट टू। तो ये वाला आंसर आ गया। अब ये देखो ये है, यस लास्ट में है, ये देखो, ओके। तो ये देखो जिस बच्चे का ये पेपर है उसने यहाँ, यहाँ ये आंसर लगाया, पता नहीं क्यों ऐसा किया उसने, जबकि डिनोमिनेटर में three plus two root two आएगा ही नहीं। तो हो सकता है कि बच्चे ने कैलकुलेट ना किया हो, ऐसे ही गैस करके आंसर लिख दिया हो, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि if p x equals to x square minus two root two x plus one, then p two root two is. देखो ये तो बहुत ही सिंपल है, ये जो पॉलिनोमियल हमें गिवन है इसमें x की वैल्यू हमें सब्स्टिट्यूट करनी है बस, और कोई काम नहीं करना होता। ऐसे क्वेश्चन इसी तरीके से सॉल्व होते हैं, राइट। तो फटाफट से वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, ओके। चलिए सब्स्टिट्यूट करें। तो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले लिखा हुआ है बच्चों देखिए p x is equal to x square minus two root two x plus one, okay. तो पी एक्स का क्या लिखना है, two root two equals to x का क्या लिखना है, टू रूट टू, इस पे स्क्वायर लगा हुआ है, है ना, फिर माइनस टू रूट टू और एक्स का क्या लिखना है, टू रूट टू, फिर प्लस और फिर वन। अब देखो टू रूट टू का मतलब क्या हुआ, स्क्वायर, कि टू रूट टू को टू रूट टू से ही मल्टीप्लाई करना है। स्क्वायर का मतलब यही होता है ना, एक्स स्क्वायर मतलब एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करना है। तो अगर टू रूट टू का स्क्वायर है तो हमें टू रूट टू को टू रूट टू से मल्टीप्लाई करना है। और देखो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ भी वही हो रहा है, टू रूट टू को टू रूट टू से ही मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यानी कि ये और ये सेम वैल्यू है, कैंसिल कर देते हैं, एक प्लस का एक माइनस का है, बचा क्या वन, तो one is the answer. Okay, तो ढूंढो वन है क्या, देखो ये रहा, तो वन इज द आंसर, ये वाला आंसर है। ओके, ये देखो, ये जिस बच्चे का पेपर है उसने यहाँ फोर रूट टू पे टिक लगा दिया। अब फोर रूट टू कैसे कैलकुलेट किया ये तो कहना बड़ा मुश्किल है, हो सकता है गैस किया हो, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the linear equation has solution minus two comma two zero zero और five comma minus five, okay ठीक है, तो, अ, देखो ये इक्वेशन कुछ इस फॉर्म की होनी चाहिए कि भाई x plus y equals to zero. क्यों? क्योंकि जीरो प्लस जीरो जीरो हो जाएगा, माइनस टू प्लस टू वो भी जीरो हो जाएगा, और five plus minus five, five plus minus five, तो देखो जब ब्रैकेट ओपन होगा तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, यानी कि ये भी जीरो हो जाएगा। तो आपको ढूंढना है कि x plus y equals to zero है, ये रहा, तो ये हो जाएगा। ठीक है, तो आप कह सकते हैं कि जिस बच्चे का ये पेपर है उस बच्चे का ये वाला ऑप्शन भी गलत है। अब मुझे लगता है कि ये भी बिना ढंग से कैलकुलेट किए हुए ऐसे ही गैस कर दिया। तो गैस नहीं करना चाहिए, आपको सॉल्व करना चाहिए, और सॉल्व करने के बाद जो आंसर आएगा उसे आपको ढूंढना चाहिए एमसीक्यूज में कि भाई वो है या नहीं है। हम्म, इसके बाद है the points minus five comma two और two comma minus five lie in the, तो माइनस फाइव कॉमा टू अगर हम कार्टेशियन प्लेन बनाए तो माइनस फाइव कमा टू, तो माइनस फाइव ये जो वैल्यूज हैं minus one, minus two, minus three, minus four, minus five ऐसे होती है ना, और टू ये वैल्यू होगी वन और टू, यानी कि यहाँ होगा, ये सेकंड क्वाड्रेंट होता है। टू कमा माइनस फाइव यानी कि वन और टू, और माइनस फाइव यानी कि minus one, minus two, minus three, minus four, minus five यानी कि यहाँ होगा। तो ये है सेकंड क्वाड्रेंट और ये है फोर्थ क्वाड्रेंट, तो यानी कि ये यहाँ होगा। ये देखिए ये हमारा आंसर और ये जो बच्चे ने टिक किया है वो आंसर मैच कर गया, यानी कि ये क्वेश्चन एकदम ठीक किया है इस बच्चे ने भी। ओके, चलो आगे देखते हैं आगे क्या होता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके लाइंस एंड angle से एक बढ़िया क्वेश्चन दे रखा है, चलो करते हैं। तो बच्चों ये क्वेश्चन है, इसमें एक फिगर बनी हुई है, आप इस फिगर को यहीं कंसीडर कर सकते हो। थ्री वाई और two Y plus twenty five degree, ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, ठीक है। और आपको पता है कि इक्वल होते हैं, तो सबसे पहले इनको इक्वल कर लेते हैं। Three y equals to two y plus twenty five degree, तो y इक्वल्स टू हो गया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो y की वैल्यू ट्वेंटी फाइव हो गई, ट्वेंटी फाइव, ओहो क्वेश्चन तो पढ़ा ही नहीं, y की वैल्यू निकाल दी, y की वैल्यू तो निकालनी नहीं है। क्वेश्चन में लिखा है कि in figure L parallel to M then the value of x। Okay, actually lines and angles के क्वेश्चन बड़े आसान होते हैं, तो मैंने कहा चलो y दे रखा है तो वेरिएबल्स जो होते हैं उन्हीं की वैल्यू निकालने को बोलते हैं क्वेश्चन में। यहाँ पे दो दे रखे हैं y और x, लेकिन हमसे पूछा x है। लेकिन चलो हमारी मेहनत वेस्ट नहीं गई, क्योंकि y की वैल्यू तो निकालनी ही पड़ेगी, x की वैल्यू डायरेक्ट नहीं निकलेगी। ओके, क्यों? वो इसलिए कि y है ये वाला angle जिसमें y है और x है ये वाला angle, और ये दोनों angle इक्वल है, हमें इक्वेट करने पड़ेंगे। कौन कौन से angle है ये? ये है ऑल्टरनेट इंटीरियर angle.
चलो इनको इक्वेट करें। X plus fifteen equals to two y plus twenty five degree. तो ये हो गया x plus fifteen equals to two y, y की वैल्यू हमारे पास है twenty five plus twenty five, तो ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी प्लस ट्वेंटी फाइव यानी कि सेवेंटी फाइव। ओके, तो x की वैल्यू कितनी होगी? सेवेंटी फाइव। ये जो फिफ्टीन है ये दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस होगा, तो सेवेंटी फाइव में से फिफ्टीन माइनस किया तो कितना आया? सिक्सटी डिग्री। ओके, तो ये आ गया सिक्सटी डिग्री। ओके, ये देखो ये जो क्वेश्चन है इसमें भी इस बच्चे ने गलत मार्किंग कर रखी है फोर्टी फाइव डिग्री। ये भी मुझे लगता है कि ढंग से कैलकुलेशन नहीं की गई। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आसान है। आ, एक triangle दे रखा है एबीसी, जिसमें ए बी और ए सी इक्वल है, angle बी हमें फिफ्टी दे रखा है और angle सी पूछा है, तो ये तो डायरेक्ट आप फिफ्टी लिख सकते हैं क्योंकि angle opposite to equal angles are equal. Okay, ये देखो ये वाला जो चॉइस है बच्चे की और हमारी सेम है, ठीक है, यानी ये क्वेश्चन ठीक है क्योंकि इसमें कैलकुलेशन की जरूरत ही नहीं थी, तो ये डायरेक्ट आंसर आ ही रहा है इसका, तो ये डायरेक्ट आंसर आ गया। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे देखें आगे क्या है। आगे है बच्चों, okay question number seven. Question number seven में हमें एक रोम्बस दे रखा है ए बी सी डी और ए सी बी है फिफ्टी डिग्री और हमें बताना क्या है ए डी बी। ओके, चलो ए डी बी बताते हैं। अ, यानी कि हमें बताना है कौन सा angle, ये वाला angle, और दे कौन सा रहा है, हमें दे रखा है ए सी बी, यानी कि ये वाला angle दे रखा है। तो सबसे पहले इस angle से जो दे रखा है हमें ये वाला angle फाइंड कर लेते हैं, जो कि इक्वली होगा fifty degree, alternate interior angles बनेंगे ये।
और वैसे तो प्रॉपर्टी याद ही होनी चाहिए बच्चों को कि जो रोम्बस होता है उसके डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं राइट angle पे, यानी कि ये जो angle मैंने बनाया है वो राइट angle है। अगर नहीं भी याद प्रॉपर्टी तो आप इस राइट angle के बेसिस पे भी इसे राइट angle कह सकते हैं, क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं तो इक्वल हो जाएंगे, है ना। अब अगर इस triangle को कंसीडर करेंगे आप, कौन सा triangle, ए, ओ और डी, तो इसमें बच्चों ए हो गया 50 डिग्री, ओ हो गया 90 डिग्री और डी आपको निकालना है। तो angle sum property से आसानी से कर ही सकते हैं, यानी कि 180 डिग्री में से माइनस करना है आपको 50 प्लस 90, तो 50 प्लस 90 कितना हुआ, 140। 180 में से 140 माइनस कर दो, कितना आया, 40 आ जाएगा, है ना, 40 डिग्री। ये तो ये 40 डिग्री हो गया। हम्म, ओके, चलो ये, ये वाला भी, अ, जो हमारा आंसर है और इस पेपर पे जो टिक लगा हुआ है ये मैच नहीं कर रहा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में वापस से एक circle बना हुआ है और लिखा है कि in figure if A O B is a diameter of the circle and A C equals to B C then C A B. तो देखो क्लियर सी बात हो गई कि अगर ए सी और सी बी इक्वल हैं तो इसका लिटरल मीनिंग ये हुआ कि ये angle और ये angle इक्वल होगा। अगर हम इसको x मान लें तो ये भी x हो जाएगा और ये angle तो फिक्स है 90 ही होगा, क्योंकि सेमी circle में बना हुआ हर angle 90 होता है, है ना। अब क्योंकि हमसे ए सी बी तो पूछा नहीं है, अगर ए सी बी पूछा होता तो ये 90 डिग्री जो ये टिक किया हुआ है ये सही हो जाता, बट यहाँ पे ए सी बी नहीं पूछा हमसे, हमसे क्या पूछा है, सी ए बी, यानी कि ये वाला angle पूछा है। ओके, तो हमें पेपर को, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ भी लेना चाहिए, जल्दबाजी में कई बार गलत हो जाता है। तो मुझे लग रहा है कि बच्चे ने ये वाला angle फटाफट से कि चलो भाई circle में डायमीटर दे ही रखी है, circle में angle है तो ये डायमीटर सेंटीमीटर, ये जो है सेमी circle में बना हुआ angle 90 होता है, तो फटाफट से 90 टिक कर दिया, जबकि ये वाला angle तो पूछा ही नहीं।
ओके, अब, अब क्या करना है, आपको ये निकालना है। कैसे निकलेगा? X plus x plus ninety equals to one eighty, तो two x equals to one eighty minus ninety, x equals to ninety divided by two, कितना आ गया? फोर्टी फाइव डिग्री। ओके, तो डी वाला जो ऑप्शन है वो सही है। ओके, चलो आगे बढ़े। आगे दे रखा है, ओके, हेरॉन्स फॉर्मूला का एक क्वेश्चन दे रखा है। देखो, the area of an isosceles triangle having base 2 and length of one of the equal side is 4 centimeter, तो area बताना है, ठीक है। तो इसके लिए थोड़े से स्पेस की जरूरत पड़ेगी, area निकालना है तो थोड़ा सा तो काम करना ही पड़ेगा। चलो थोड़ा सा काम करते हैं, तो यहाँ निकालते हैं। ओके, साइड है हमारे पास कौन कौन सी, एक तो ए है, सॉरी 2 है, तो उसको तो ए मान लेते हैं, ए इक्वल्स टू 2, और दो इक्वल साइड्स हैं 4 सेंटीमीटर की, तो बी हो जाएगा 4 सेंटीमीटर और सी भी 4 सेंटीमीटर। तो एस हो जाएगा, एस क्या होता है, A plus B plus C upon two, यही होता है ना। तो ये हो गया 2 प्लस 4 प्लस 4 अपॉन 2, यानी कि 10 अपॉन 2, यानी कि 5। हम्म, और area कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला क्या है, S, S minus A, S minus B, S minus C. Value substitute करेंगे तो क्या आएगा, एस की जगह 5, 5 माइनस 2, 5 माइनस 4 और 5 माइनस 4, ये तो 5 ही है, 5 माइनस 2 3 हो गया, 5 माइनस 4 1, 5 माइनस 4 1। मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 3 जा 15, 15 1 जा 15, 15 1 जा 15, आंसर कितना आ गया 15। तो square root 15 is the answer. तो ये कितना हुआ, ये square root 15 is the answer. Okay, तो ये हमारा सॉल्व होने के बाद आ गया, ठीक है। तो कितना आंसर आया, स्क्वायर रूट फिफ्टीन। ओके, ये देखो इस बच्चे ने मार्क किया है टू स्क्वायर रूट फिफ्टीन और पता नहीं कैसे इसने हेरॉन्स फार्मूला कैलकुलेट किया। हेरॉन्स फार्मूला तो आसान क्वेश्चंस होते हैं, उसके बाद भी मुझे लगता है कि कैलकुलेशन मिस्टेक होगी या तो करके देखा ही नहीं होगा, है ना। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the class interval ten to twenty और twenty to thirty the value twenty is included. तो ऑब्वियस सी बात है ट्वेंटी टू थर्टी में चली जाएगी ये वैल्यू। हम्म, ये देखो क्या मार्क करा हुआ है, बोथ द इंटरवल्स। तो ऐसा थोड़ा ना हो सकता है, एक ही, एक ही वैल्यू को दो जगह कैसे आप, अ, डालोगे, एक ही बच्चे को दो क्लासों में थोड़ी ना बिठा सकते, है ना। या सेक्शन ए में जाएगा या सेक्शन बी में जाएगा, दोनों में कैसे जाएगा। तो ये तो बिल्कुल, अ, जिसे कहते हैं कि बस ऐसे ही टिक कर दिया। कई बार बच्चे ऐसे ही टिक कर देते हैं ना, तो ये उस टाइप का केस है, बिना सोचे बिना समझे क्या है क्या नहीं है, बस टिक। एमसीक्यू को बच्चे मानते हैं कि ये तो ऐसे ही करने के क्वेश्चन नहीं है, ये तो बस ऐसे ही धड़ाधड़ धड़ाधड़ टिक लगाए जाओ, जहाँ पे दिल करे, ए पे बी पे सी पे, बस। ऐसे नहीं होता। एमसीक्यूज हैं तो उनको भी प्रॉपर सॉल्व करो, आंसर निकालो और फिर अपने आंसर को देखो कि एमसीक्यू में कहीं है या नहीं है। बात समझ आ रही है? तो ऐसे जल्दबाजी नहीं करनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है which of the following is irrational. ओहो, आसान क्वेश्चन है। तो इरेशनल तो यही है भाई, साफ साफ नजर आ रहा है, स्क्वायर रूट सेवन इरेशनल होता है, स्क्वायर रूट सेवन सॉल्व ही नहीं होगा। ये क्यों नहीं है इरेशनल, इसका आंसर मैं दे देता हूँ। स्क्वायर रूट फोर एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, यानी कि ये टू हो जाएगा। स्क्वायर रूट नाइन एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, यानी कि ये थ्री हो जाएगा। तो ये तो टू अपन थ्री हो गया, तो ये तो रैशनल हो गया, है ना। अच्छा, ये क्यों नहीं है, उसकी वजह ये है कि स्क्वायर रूट ट्वेल्व हो जाएगा टू रूट थ्री। क्यों? वो इसलिए क्योंकि टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, देखो ये पेयर बन गया ना, तो टू रूट से बाहर आ जाएगा, तो ये हो गया टू रूट थ्री, और नीचे एक रूट थ्री है ही, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा, आंसर कितना आ गया टू। ठीक है, या फिर डायरेक्ट भी आप रूट थ्री से रूट फोर को, सॉरी ट्वेल्व को अगर डिवाइड करेंगे तो ये फोर टाइम्स डिवाइड होगा रूट फोर, और रूट फोर की वैल्यू होती है टू, तो वैसे भी टू ही आएगा। और देखो स्क्वायर रूट एटी वन, ये तो नाइन है, नाइन नाइन जा एटी वन, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ, स्क्वायर रूट सेवन, तो this is the correct answer. ये देखो ये भी गलत किया हुआ है, इतना इजी क्वेश्चन।
ओके चलो कोई बात नहीं, मुझे लगता है कि इस बच्चे को मैथ में बहुत प्रैक्टिस करने की जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि if minus two comma zero is a solution of linear equation then the value of k. Okay, तो डायरेक्ट वैल्यू लगानी है इसमें तो। हम्म, चलो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, उम्मीद करते हैं ये जो टिक किया हुआ है ये सही होगा। टू और एक्स की वैल्यू हो गई minus two plus three, Y की वैल्यू हो गई जीरो और के की वैल्यू तो के है ही, क्योंकि के की वैल्यू ही हमें निकालनी है। तो टू टू जा फोर यानी कि माइनस फोर हो गया ये। थ्री को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये जीरो हो जाएगा और ये क्यू हो जाएगा और minus four plus zero minus four ही होगा। वाह गुड, ये वाला क्वेश्चन ठीक है, देखो ये मैच कर गया हमारा आंसर और इस बच्चे ने जो टिक किया है वो मैच कर गया, तो ये सही आंसर है। ठीक है, ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों लिखा है, क्या लिखा है, the point which lies on y axis at a distance of five unit in the negative direction of y axis. Okay, अब देखो कितना बड़ा ब्लंडर जिसे कहते हैं वो इस बच्चे ने कर रखा है यहाँ। अ, बहुत ही सिंपल सी बात है कि जब हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को कंसीडर करते हैं तो वाई एक्सिस पे कोई भी पॉइंट होगा वो किस फॉर्म में होगा, जीरो कॉमा वाई के फॉर्म में। तो ये आंसर तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता क्योंकि न तो एक्स की वैल्यू डाली हुई है माइनस फाइव, जबकि वाई एक्सिस पे एक्स होता ही नहीं है ना। तो इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, ये D is the right answer, क्योंकि डी में ही ये जीरो कॉमा वाई वाला फॉर्मेट है। इसमें देखो फाइव लिखा हुआ है तो ये नहीं होगा, इसमें वन लिखा हुआ है तो ये भी नहीं होगा, माइनस वन। तो जहां जहां एक्स की वैल्यू दे रखी है वो तो होगा ही नहीं। हम्म, तो कितना बढ़िया एक नंबर गवा दिया इस बच्चे ने जल्दबाजी में या पता नहीं कंफ्यूजन में, बट बहुत अच्छा और बहुत सिंपल क्वेश्चन था जिसे बड़ी आसानी से कोई भी कर सकता है। चलो कोई बात नहीं।
आगे लिखा है कि in a circle with centre O chords AB and CD are of equal length and subtend angles x and y at the center of circle respectively, then देखो बिल्कुल सही आंसर। ये circle का क्वेश्चन है। नॉर्मली बच्चे कहते हैं कि circle टफ है सर, बताओ कितना आसान क्वेश्चन। एक थ्योरम है कि equal chord subtend equal angle, तो एक सिंपल सी थ्योरम जिस बच्चे ने याद की होगी वो बड़ी आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकता है, जैसे इस बच्चे ने किया कि in a circle with center O, chords AB and CD are of equal length and subtend angles x and y at the center of a circle respectively, then the value is x equals to y. है ना आसान? ओके चलो, तो ये भी मैच कर ही गया, ठीक है। हालाँकि बच्चे का स्कोर काफी कम है, बट धीमे धीमे बढ़ तो रहा है, क्वेश्चन तो सही हो ही रहे हैं, लेकिन काफी कम हो रहे हैं, है ना। आगे देखते हैं। ओके, लिखा है the sides of triangle are 11, 15 and 16 centimetre, find the area. ये देखो वापस से एक राउंड्स फॉर्मूला वाला क्वेश्चन आ गया, और उम्मीद करते हैं कि इस बार इस बच्चे का आंसर हमारे आंसर के साथ मैच कर जाए। ओके, क्योंकि अगर हमारे आंसर के साथ मैच करेगा तो पास होने के चांसेस बढ़ जाएँगे, और नहीं तो मुश्किल होगी। ओके चलो देखते हैं क्या आता है। एक जो साइड है वो है 11, तो ए इक्वल्स टू 11 कर देते हैं। दूसरी है 15, तो बी 15 कर देते हैं। तीसरी है 16, तो सी को कर देते हैं 16। एस निकालने के लिए जैसे कि अभी मैंने पीछे बताया ही था आपको कि A plus B plus C करते हैं और डिवाइडेड बाई 2, तो ये हो जाएगा बच्चों 11 प्लस 15 यानी कि 26, 26 और 16 यानी कि 42। तो ये हो गया 42 डिवाइडेड बाई 2, 2 वन जा 2, 2 टू जा 4, 2 वन जा यानी कि 21। हेरॉन्स फॉर्मूला मैंने पीछे लिखा ही था तो अब दोबारा नहीं लिखूँगा। एस, तो एस की वैल्यू है हमारे पास 21, एस माइनस ए यानी कि 21 माइनस 11, एस माइनस बी यानी कि 21 माइनस 15, एस माइनस सी यानी कि 21 माइनस 16। थोड़ा सा सॉल्व करते हैं।
ट्वेंटी वन को लिख लेते हैं seventeen into three, twenty one minus eleven कितना हुआ टेन, तो टेन को लिख लेते हैं five into two, twenty one minus fifteen कितना हुआ सिक्स, इसको लिख लेते हैं three into two, twenty one minus sixteen ये हुआ फाइव, तो इसको तो कुछ लिख ही नहीं सकते, प्राइम नंबर है। सेवन का पेयर नहीं बनना है, थ्री का बनना है, तो थ्री बाहर निकाल लेते हैं, फाइव का बनना है, फाइव भी बाहर निकाल लेते हैं, टू का बनना है तो टू भी बाहर निकाल लेते हैं, और सेवन अंदर ही रहने देते हैं। तो ये बच्चे बात हो गई थ्री फाइव जा फिफ्टीन, टू जा thirty, very good, thirty square root seven, ये देखो ये मैच कर गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सही है, ठीक है। तो इसी तरीके से ध्यान से क्वेश्चन करना बहुत जरूरी है, ध्यान से करोगे तो बड़ी आसानी से वो क्वेश्चन सही होगा, सही होगा तो मार्क्स भी देगा। ओके, चलो ये भी क्वेश्चन मैच कर गया। ये देखते हैं कितने नंबर का क्वेश्चन है। ओके, एक नंबर का ही है ये भी, हालाँकि थोड़ी सी कैलकुलेशन तो थी, मुझे लगा दो नंबर का होगा, चलो कोई बात नहीं। ओके, आगे देखते हैं, आगे सिंप्लीफाइड द वैल्यू। ओके, तो 121 को हम लिख सकते हैं 11 का स्क्वायर और उसके ऊपर वन अपॉन थ्री और इंटू इलेवन की पावर वन अपॉन थ्री, ये हो जाएगा eleven, two upon three multiply by eleven one upon three, ये हो जाएगा eleven two upon three plus one upon three, ये हो जाएगा eleven three upon three, eleven की पावर वन यानी कि इलेवन। ये देखो ये भी मैच कर गया, वेरी गुड, ये क्वेश्चन भी ठीक हो गया, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the radius of a sphere is two R, then its volume will be. तो वॉल्यूम का फॉर्मूला लिखना है और आर की जगह टू आर लिखना है, है ना। तो, अ, स्फीयर का वॉल्यूम पूछा है ना, तो भाई वॉल्यूम कितना होगा देखो, अ, वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है, अ, क्या कहते हैं, वॉल स्फीयर का ना, four upon three pi R cube. Okay, तो four upon three pi R की जगह क्या लिखना है, टू आर का क्यूब, तो ये हो गया four upon three pi, टू टू जा फोर टू जा एट, यानी कि एट आर क्यूब। एट और फोर आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो एट फोर जा thirty two upon three pi r cube. This is answer. ये देखो ये नहीं मैच कर रहा। चलो हम अपना आंसर ढूंढे। ये D, D is the correct answer, thirty two by three pi r cube. Okay, तो ये भी सिंपल क्वेश्चन था क्योंकि डायरेक्ट फॉर्मूला था, फॉर्मूले में वैल्यू लगानी थी, सिंपल। इसके बाद देखो फैक्टराइजेशन, ये मिडिल टर्म स्प्लिटिंग वाला क्वेश्चन है, तो ये भी आसान सा क्वेश्चन है, करते हैं इसको और देखते हैं क्या आंसर आता है। आ, लिखा है minus x square plus five x plus twenty four. तो इन क्वेश्चन को करने के लिए पहले हमें इनको, इनको मल्टीप्लाई करके देखना होता है। ये आ रहा है minus twenty five x square और हमारी जो मिडिल टर्म है वो है फाइव, यानी कि हमें इसको इस तरीके से स्प्लिट करना है कि जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाए minus twenty five x square. Okay, और जब हम प्लस करेंगे तो आ जाए फाइव एक्स, राइट। तो ये हो जाएगा आपका, आ, ओह सॉरी ट्वेंटी फाइव लिखा है, ये ट्वेंटी फोर है, दिस इज अ मिस्टेक, पहले मिस्टेक सुधारते हैं। आ, ये फाइव की जगह फोर लिख लेते हैं, ये हो गया फोर और ये भी फोर। ओके, अब करते हैं। तो आ, कोई नंबर है नजर आ रहा है? नहीं आ रहा तो प्राइम फैक्टर्स कर लो। ट्वेंटी फोर के तो टू वन जा टू, टू टू जा ट्वेल्व, फिर टू से करोगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर टू से करोगे तो थ्री, फिर थ्री से करोगे तो वन। अब हमें दो ग्रुप बनाने हैं, तो दो ग्रुप में एक ग्रुप में तो ये डाल दो, टू टू जा फोर टू जा एट, और एक ग्रुप में ये डाल दो, तो एट माइनस थ्री फाइव हो जाएगा। ओके, तो हम इसे लिख सकते हैं minus x square plus eight x और minus three x plus twenty four. Common बच्चों आ जाएगा एक्स, तो ये आ जाएगा माइनस एक्स और प्लस एट, और यहाँ से अगर हम थ्री कॉमन लें तो ये आ जाएगा माइनस एक्स प्लस एट, और फिर अगर हम minus x plus eight common लें तो ये आ जाएगा एक्स प्लस थ्री। ओके, तो देखो कहीं है कोई इस तरीके का ऑप्शन। ये देखो इसमें तो माइनस वाला कोई है ही नहीं, ये तो है ही नहीं। इसमें इसमें लेकिन उल्टा साइन लगा हुआ है, हमारा आ रहा है माइनस एक्स प्लस एट, ये है एक्स माइनस एट, ठीक है। तो ये तो नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। इसमें माइनस कॉमन ले रखा है बाहर और उसके बाद नहीं, ये भी नहीं हो सकता। ये सही है, ये हो सकता है, बस इसमें एट पहले लिखा हुआ है, एक्स को बाद में लिखा हुआ है, तो ये तो किया जा सकता है, ठीक है। माइनस एक्स प्लस एट या एट माइनस एक्स, वो एक ही बात है, है ना। माइनस फाइव प्लस एट और एट माइनस फाइव, वो एक ही आंसर मिलेगा आपको, अलग अलग नहीं है वो, ठीक है। तो जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, D. This is the correct answer, ये वाला गलत है। ओके, तो बच्चों एमसीक्यूज खत्म हो गए। ये पेपर थोड़ा सा बड़ा है, लंबा चलेगा, तो इस सेशन में इतना ही करते हैं, इसके बाद फिर नेक्स्ट सेशन में आगे करेंगे। ओके, चलो जब तक इन क्वेश्चंस को थोड़ा सा देखो, आप करो एक बार अपने हाथों से, हो रहे हैं नहीं हो रहे, ठीक है। और क्योंकि नहीं होंगे तो फिर एग्जाम में दिक्कत आएगी। हम्म, ओके, थैंक यू।